somadirasoiwithsonia में आप सभी का स्वागत है। आज हमारी रसोई में बनने जा रहा है veg Manchurian, जिसको मैंने चावल के साथ सर्व किया है। तो देख लेते हैं veg Manchurian बनाने के लिए हमें क्या-क्या चाहिए। सबसे पहले हम एक पत्ता गोभी को कद्दूकस कर लेंगे और उसके बाद एक शिमला मिर्च को मैंने बारीक बारीक काटा है, एक से दो गाजर को कद्दूकस कर लिया है। यहाँ मैं चार लोगों के हिसाब से मंचूरियन बना रही हूँ। अब हम एक बड़ा बर्तन लेंगे, उसके अंदर हम ये कद्दूकस की हुई पत्ता गोभी डाल देंगे इस तरह। और इसके साथ साथ अब हमने इसमें ऐड करना है एक चम्मच नमक का। नमक हम इसमें इसलिए डाल रहे हैं ताकि पत्ता गोभी में जो भी पानी होगा वो नमक डालने से निकल जाएगा। अब हम इसे पाँच मिनट के लिए इसी तरह से रहने देंगे। तो पाँच मिनट बाद देखिए इसका पानी अलग हो चुका है। अब हम इसे अच्छे से निचोड़ लेंगे। इस तरह थोड़ा-थोड़ा दबाकर इसको हम निचोड़ते जाएंगे। तो ये देखिए इसमें कितना पानी था। जब इसमें से पानी निकल जाएगा तो हमारी मंचूरियन की बॉल्स बहुत अच्छी तरीके से बनेंगी। जब हम उन्हें फ्राई करेंगे तो वो बिल्कुल भी फटेंगी नहीं। तो चलिए अब आगे देखते हैं क्या करना है।
अब हम
फिर से एक बड़ा बर्तन ले लेंगे और उसके अंदर हम ये पत्ता गोभी डाल देंगे और बाकी की कटी हुई सब्जियां भी इसमें हम ऐड कर देंगे। अब हमने इसमें ऐड करना है कॉर्नफ्लावर। कॉर्नफ्लावर के मैं तीन से चार चम्मच इसमें डालूंगी। कॉर्नफ्लावर का ये काम होगा कि जब हम इसकी बॉल्स बनाएंगे तो वो अच्छे से बाइंड हो जाएंगी और टूटेंगी नहीं। तो यहाँ इसके साथ साथ मैं दो चम्मच मैदा के भी ऐड कर रही हूँ। चलिए अब इसके अंदर हम कुछ मसाले ऐड कर लेंगे। मसाले बिल्कुल नॉर्मल से हैं। सबसे पहले इसके अंदर हम आधा छोटा चम्मच नमक का डालेंगे, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च का डालेंगे, एक से दो चुटकी पिसी हुई काली मिर्च डालेंगे और एक से दो चुटकी इसमें हम गरम मसाला भी ऐड कर देंगे। अब हमने इसको हाथ से अच्छे से गूंदना है। ध्यान रहे गूंदने के लिए इसमें हम पानी का उपयोग नहीं करेंगे। हाँ, अगर आपको इसकी ज़रूरत पड़ती है कि आपसे ये गूंदा नहीं जा रहा तो इसके अंदर हम थोड़ा सा पानी मिला सकते हैं, लेकिन ये देखिए बिना पानी के ही अच्छे से गूंदा जा रहा है। तो ये देखिए अब हम इसकी छोटी-छोटी बॉल्स बना लेंगे। बिल्कुल हल्के हल्के हाथ का इस्तेमाल करेंगे और इस तरीके से हम इसको गोल गोल कर देंगे। तो ये देखिए छोटी सी एक बॉल बनकर तैयार है। इसी तरह हमने बाकी की भी सारी बॉल्स बना लेनी है। अब इन सारी बॉल्स को हम तल लेंगे। तलने के लिए मैंने यहाँ पर कढ़ाई का उपयोग किया है। ये भारी तले की कढ़ाई है। इसके अंदर मैंने रिफाइंड डाला है। रिफाइंड की मात्रा हम उतनी ही रखेंगे जिसमें बॉल्स आसानी से फ्राई हो जाएं। तो रिफाइंड को थोड़ा सा गर्म होने के बाद इसमें हम एक एक करके ये सारी बॉल्स डाल देंगे।
इस तरह इन बॉल्स को हमने सिम गैस पे फ्राई करना है। गैस को हम जब तेज़ कर देंगे तो ये बॉल बाहर से तो पक जाएंगी लेकिन अंदर से कच्ची रह जाएंगी, तो इसीलिए हमने इसको बिल्कुल सिम गैस पे पकाना है। तो पाँच से दस मिनट लगेंगे इसे फ्राई होने में। एक बार हम इसको अलट पलट कर देंगे और साथ साथ बाकी की बची हुई बॉल्स भी डालकर इसको हम फ्राई कर लेंगे। तो ये देखिए गोल्डन ब्राउन हो चुकी हैं ये सारी बॉल्स। अब देखते हैं ग्रेवी बनाने के लिए हमें क्या चाहिए। तो यहाँ मैंने आधी गाजर को कद्दूकस कर लिया है। इसके साथ साथ मैंने दो से तीन हरी मिर्च को बारीक बारीक काट लिया है और उसके बाद इसमें मैंने सात से आठ कलियाँ लहसुन की काट ली है। मंचूरियन में लहसुन का उपयोग ज़्यादा होता है तो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा ज़्यादा ही लहसुन बारीक बारीक काट लिया है। इसके साथ साथ मैंने यहाँ पर एक शिमला मिर्च को थोड़ा सा मीडियम साइज़ में काट लिया है और एक प्याज को भी मैंने मीडियम साइज़ में काट लिया है। ग्रेवी बनाने के लिए हम उसी कढ़ाई का इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ मैंने गैस को ऑन कर दिया है। गैस का फ्लेम अभी मीडियम ही रखेंगे और उसके बाद कढ़ाई के अंदर ज़्यादा घी था तो मैंने उसको थोड़ा सा कम कर दिया है। अब इसको मैं थोड़ा सा गर्म होने दूंगी और इसके अंदर सबसे पहले हम डालेंगे लहसुन। थोड़ा सा लहसुन को भून लेंगे। चलिए अब इसके अंदर हम प्याज डाल देंगे। ध्यान रहे प्याज को हमने ज़्यादा नहीं भूनना, प्याज का जो कच्चापन होता है वो बरकरार रहना चाहिए क्योंकि मंचूरियन के अंदर इसका कच्चापन ही अच्छा लगता है। अब हम इसमें कटी हुई शिमला मिर्च और गाजर को डाल देंगे और एक बार अच्छे से फिर से मिक्स कर लेंगे। इसको भी हमने ज़्यादा नहीं पकाना, सिर्फ दो से तीन मिनट तक इसको हम इसी तरीके से पकाएंगे और उसके बाद इसमें हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो ये देखिए पास से कितना सुंदर लग रहा है। अब इसके अंदर हम कुछ सॉस ऐड कर लेंगे। तो यहाँ सबसे पहले मैंने एक छोटी कड़छी टमाटो सॉस की डाली है। इसके बाद हम डालेंगे वाइट विनेगर, ये भी एक छोटी कड़छी डाली है। इसके बाद हम इसमें डालेंगे सोया सॉस, ये भी मैंने एक छोटी कड़छी डाली है। अब इसको हम मिक्स कर लेंगे। अगर आपके पास शेज़वान सॉस हो तो आप इसके अंदर वो भी ऐड कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ एक छोटा चम्मच शेज़वान सॉस का भी ऐड कर दिया है। अब इसके बाद हम इसको मिक्स कर लेंगे। इस तरह दो से तीन मिनट लगेंगे इसको पकाने में। तो अब इसके अंदर मैंने डाला है एक छोटा चम्मच नमक का और उसके साथ साथ मैंने डाला है आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च और उसके बाद एक से दो चुटकी काली मिर्च की, ये पिसी हुई है। और इसके साथ साथ हम इसमें डाल देंगे कॉर्नफ्लावर। तो यहाँ कॉर्नफ्लावर घोलने का जो तरीका है वो आप देख लीजिए। कटोरी में मैंने दो चम्मच कॉर्नफ्लावर लिया है और इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर हम इस तरह से मिक्स कर लेंगे। ज़्यादा पतला घोल हमने नहीं बनाना। तो ये देखिए इस तरीके से ये हमारा घोल बनकर तैयार है। अब हम इसे ग्रेवी में डालेंगे।
तो ग्रेवी में डालने के लिए मैंने यहाँ एक से दो चम्मच कॉर्नफ्लावर के डाले हैं। हम इसको एक साथ नहीं डालेंगे थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे। अब इसमें मैंने थोड़ा सा पानी डाला है। पानी लगभग दो ग्लास के करीब होगा। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। कॉर्नफ्लावर डालने से ग्रेवी जो है थोड़ी थिक हो जाएगी। मंचूरियन के अंदर ग्रेवी थिक ही अच्छी लगती है। तो बचा हुआ कॉर्नफ्लावर भी इसके अंदर हम डाल देंगे। और इसके बाद एक गिलास पानी इसके अंदर हम और डाल देंगे। पाँच मिनट तक हम इस ग्रेवी को पकाएँगे। अब हम इसके अंदर सारी बॉल्स डाल देंगे जो हमने अभी फ्राई की थी। थोड़ा ध्यान से डालेंगे क्योंकि ग्रेवी अभी गर्म है तो इसके छींटे हमारे ऊपर आ सकते हैं। तो थोड़ा थोड़ा गैप देंगे और ये सारी बॉल्स हम इस ग्रेवी के अंदर डाल देंगे। पाँच से सात मिनट हम इसे इसी तरीके से रहने देंगे ताकि ये जो ग्रेवी का रस है वो सारी बॉल्स के अंदर आ जाए, तभी इसका टेस्ट आएगा। तो पाँच से सात मिनट हम इसे इसी तरीके से पकने देंगे। बिल्कुल लो फ्लेम पे रखेंगे। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। तो ये देखिए इसका रंग और टेक्सचर कितना अच्छा आया है। बिल्कुल बाज़ार के मंचूरियन की तरह लग रहा है। तो अब मैं इसे सर्व करके दिखाती हूँ। तो देखिए, ज़्यादातर लोगों को veg Manchurian बनाने का तरीका नहीं आता, इसीलिए वह बाज़ार से ख़रीद कर खाना पसंद करते हैं। लेकिन आज की ये रेसिपी देखने के बाद आप इसे घर पर बनाना ज़रूर पसंद करेंगे। तो आज की ये रेसिपी आपको कैसी लगी, मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। तो मैंने इस मंचूरियन को राइस के साथ सर्व किया है। तो यहाँ देखिए, ये मैंने एक प्लेट लगाकर सर्व की है। थोड़ा सा राइस को भी डेकोरेट कर लिया है। एक कटोरी के अंदर डालकर मैंने इसको थोड़ी सी शेप दे दी है। और ये देखिए, ये अलग से भी एक बाउल में मैंने मंचूरियन डालकर आपको दिखाया है। तो देखिए, देखने में कितना बढ़िया लग रहा है। जितना देखने में बढ़िया है, उतना ही खाने में भी ये बहुत टेस्टी है। इसके साथ साथ हमने इसमें बहुत सारी सब्जियाँ मिलाकर इसको पौष्टिक भी बना दिया है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, ये आपके बच्चों को बहुत पसंद आएगी। अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना ना भूलें। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.